दोस्तों वर्ल्ड कप का फाइनल खत्म हुआ और ऑस्ट्रेलिया की जीत के साथ खत्म हुआ, मगर अब इंडिया और ऑस्ट्रेलिया दोनों पाँच टी ट्वेंटी मैचेस खेलेंगे और मेज़बानी भारत ही कर रहा है। अगरचे भारत की एक अहम सीरीज़ है, उसके बाद फ़ौरन बाद कि भारत ने साउथ अफ्रीका जाना है, जो कि इंपॉर्टेंट सीरीज़ है और बड़ी सीरीज़ है, मगर पाँच टी ट्वेंटी मैचेस खेलने आप सब टीमें आप देखेंगे टी ट्वेंटी मैचेस खेल रही होंगी। उसकी वजह यह है कि आगे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है लगभग सात माह के बाद तो सबने तैयारी शुरू कर दी है और इंडिया टीम जो अनाउंस हुई है वो बहुत खास है। आप देखने में लगता है कि शायद की प्लेयर्स को रेस्ट किया, मगर यही इंडिया की स्ट्रेटजी होती है। ये नाम मैं आपको बताने वाला हूँ, मगर खास बात कि इंडिया हमेशा ऐसा ही करता है। 2019 के बाद से लेकर अब तक उन्होंने 50 खिलाड़ी को ट्राई किया था, इसलिए उनकी एक मजबूत टीम बनी और वर्ल्ड कप का फाइनल खेली। और अब मैं आपको नाम बताता हूँ। दूसरी तरफ पाकिस्तान का टीम भी अनाउंस है, जो काफ़ी लोगों को पता भी होगा, मगर वो पाकिस्तान टेस्ट सीरीज़ की अनाउंसमेंट हुई है। उसके बाद पाकिस्तान ने भी पाँच टी ट्वेंटी मैचेस खेलने हैं और पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड जाना है, वहाँ पर खेलने हैं। तो सबसे पहले इंडिया टीम, कप्तान सूर्य कुमार यादव हैं। खास चीज़ ये है कि वो टी ट्वेंटी के स्पेशलिस्ट हैं, तो उन्हीं को ही कप्तान रखा गया है। ऋतुराज गायकवाड़, जो उनकी ए टीम के साथ भी थे, ऋतुराज गायकवाड़, ये असल में आप देखें इमर्जिंग एशिया कप और एशियन गेम्स जो हुई है ना, उसमें जो उनके ए टीम के लड़के थे ऑलमोस्ट वही शामिल किए हैं। तो इंडिया की देखिए प्लानिंग, जो मैं खास बात को बताता हूँ कि वो पहले से बिल्ड करते हैं, सारा प्लान माइंड में बना के रखते हैं और उस तरह से खिलाड़ी ट्राई करते हैं। जब वर्ल्ड कप की मेन टीम आएगी उसमें भी इन ये वाले लड़के होंगे जो अच्छा परफॉर्म करेंगे, और बाकी तो उनके पास पूरी की पूरी टीम है ही। तो अब उनके पास टाइम है कि वो टीम नए खिलाड़ियों को चांस दे और उनको आजमाएं और देखें वो कहाँ पे बेहतर हैं। ऐसा नहीं है कि हम वर्ल्ड कप के अंदर आके ट्राई कर रहे हैं कि एक बॉलर जैसे हारिस रऊफ है, उन्होंने कहीं पे नया बॉल से शुरुआत नहीं की थी, मगर वर्ल्ड कप में हमने उनको नया बॉल दिया क्योंकि हमारे पास बॉलर नहीं थे, सिर्फ एक नसीम शाह आउट होने के बाद ये प्रॉब्लम हुआ था हमें। तो वाइस वाइस Captain भी हैं गायकवाड़, ईशान किशन हैं इसमें, और जायसवाल को शामिल किया है जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ इमर्जिंग एशिया कप में सेंचुरी की थी ग्रुप पूल मैच में। तिलक वर्मा वेस्ट इंडीज़ में खेलने वाले तगड़े प्लेयर हैं ये। रिंकू सिंह जो आईपीएल के हीरो हैं, उसके बाद भी उन्होंने कमाल अपनी बल्लेबाजी की। और जितेश शर्मा विकेट कीपर जो हैं वो शामिल किए हैं उन्होंने। वाशिंगटन सुंदर उनको भी शामिल किया, अक्षर पटेल को भी शामिल किया, तो उनको साथ बैकअप के तौर पे लाइक अपने प्लेयर्स तैयार कर रहे हैं। और शिवम दुबे हैं, रवि बिश्नोई मुझे बहुत पसंद है उनके लेग स्पिनर, और मैं काफ़ी सरप्राइज भी था कि वर्ल्ड कप टीम में क्यों नहीं है, क्योंकि इंडिया के एशिया टीम में भी नहीं थे, एशिया कप की जो टीम अनाउंस हुई थी और उस वक्त इंडिया और बांग्लादेश बाहर टीमें थी जिनके पास लेग स्पिनर नहीं था। और इसमें भी इंडिया ने वर्ल्ड कप में रवि बिश्नोई को नहीं रखा था, शायद वो टी ट्वेंटी ज़्यादा खेलते हैं, उनको उस पर्सपेक्टिव में देखा जाता है, मगर वो एक अच्छे फ्यूचर स्टार बन सकते हैं। अर्शदीप सिंह लेफ्ट आर्म पेसर हैं, अच्छी बॉल सीम अच्छा यूज़ करते हैं। और कृष्णा जो वर्ल्ड कप में बैकअप के तौर पर आए थे पांड्या के, वो भी हैं। आवेश खान फास्ट बॉलर हैं, मुकेश कुमार वो भी शामिल हैं। और ये सीरीज़ 23 नवंबर से 3 दिसंबर तक जारी रहेगी। और ये है इंडिया के खिलाड़ियों के नाम जो उन्होंने टी ट्वेंटी सीरीज़ के लिए रखे हैं। और इसमें आप आपको जैसे रिंकी रिंकू सिंह है, जो मुझे लग रहा है तिल, तिलक वर्मा है, इन दोनों को देखिएगा, मुझे लग रहा है ये दो वो खिलाड़ी हैं जो इंडिया के वर्ल्ड कप स्क्वाड के अंदर भी होंगे। बाकी रवि बिश्नोई हैं, वो तगड़े लेग स्पिनर हैं और टी ट्वेंटी में बड़े अच्छी बॉल डालते हैं। अर्शदीप सिंह पहले भी वर्ल्ड कप खेले हुए हैं। ये वो लड़के हैं जो मुझे लग रहा है कि इंडिया के आगे स्क्वाड में भी आपको नज़र आएंगे। अगरचे इसमें तो वो है ना कि उन लड़कों को शामिल किया है कि सबको ट्राई करके देखते हैं कौन बेहतर खेलता है, मगर एक अच्छी तैयारी होगी कि ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ खेल रहे हैं। उधर से ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ टेस्ट सीरीज़ भी खेलेगा और पाकिस्तान ने तीन टेस्ट सीरीज़ खेलनी है, वर्ल्ड चैंपियन ऑस्ट्रेलिया के देश में खेलनी है जाकर वहाँ पर, और फिर पाकिस्तान ने भी जाकर न्यूजीलैंड में टी ट्वेंटी सीरीज़ खेलनी है और पांच मैचेस की सीरीज़ होगी। पाकिस्तान ने भी दो प्लेयर आजमाए हैं, साइम अयूब जिनको बेसिकली टी ट्वेंटी या वाइट बॉल का स्पेशलिस्ट माना जाता है, ओपनर हैं, तेज़ खेलते हैं, मगर उनको स्क्वाड में रखा है। ऑफकोर्स उनको शायद मैच नहीं खिलाएंगे, मगर टीम के साथ जोड़ के रखना एक ख़ास बात है। खुर्रम शहजाद पेसर हैं जिन्होंने ट्रॉफी के अंदर हाईएस्ट विकेट्स ली थी, तो उनको चीफ सेलेक्टर वहाब रियाज ने चांस दिया, क्योंकि जब वो खुद क्रिकेटर थे तो वो ये मानते थे कि जो डोमेस्टिक के परफॉर्मर हैं उनको जगह मिलनी चाहिए। तो आज वो जब चीफ सेलेक्टर बने और पहली टीम अनाउंस की है उन्होंने आज, उसमें उन्होंने खुर्रम शहजाद को डाला है। उसके अलावा वसीम जूनियर हैं जो वर्ल्ड कप में भी खेले हुए हैं, मगर यहाँ पे टेस्ट में भी उनको शामिल किया, और आमिर जमाल जो पहले भी टेस्ट में थे उनको भी बरकरार रखा है। लेकिन ये वो लोग हैं जो नए हैं तो मैंने इसलिए उनका जिक्र कर दिया, बाकी नाम तो आप पाकिस्तान के स्क्वाड में जानते हैं। तो दोस्तों इंडिया की टीम आपको कैसी लगी और ये स्ट्रेटजी कैसी लगी कि नए खिलाड़ी को ट्राई करना ताकि मेन इवेंट में आकर पूरी की पूरी टीम आपकी अच्छी से सज जाए। तो दोस्तों आपकी क्या राय कमेंट की सूरत में ज़रूर बताइएगा। मेरी तरफ से अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।